और आज के हम वीडियो में देखेंगे कि कई बार क्या होता है कि हमारे घर में LIGHT चली जाती है और बाकी के लोगों के घर में LIGHT होती है, तो उसका क्या रीज़न होता है, ये फॉल्ट हम कैसे इसको इजीली FIND OUT कर सके बिना इलेक्ट्रिशियन को बुलाए हुए।
तो आइए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, ये शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि आप सेफ्टी पहले रखिए। ये करने से पहले आप अपने जूते या चप्पल कुछ भी पहन के ये जो मैं बताने जा रहा हूँ उसको फॉलो करें, ठीक है। यानी सेफ्टी हमें पहले रखनी है क्योंकि ये इलेक्ट्रिकल वर्क है, यानी इसमें सेफ्टी रखनी पड़ेगी, ठीक है। तो पहले आपको अपना घर का जो भी मेन स्विच बोर्ड है वहाँ पे आना होगा। वहाँ पे आप देख सकते होगे कि घर के स्विच बोर्ड में fuse लगा होता है, ठीक है। अगर इसको किटकेट fuse बोलते हैं, ये लगा होगा। अगर इसको आप निकाल कर देखोगे तो इसमें तो ऑलरेडी ये इसको fuse वायर बोलते हैं, ये ऑलरेडी मैंने यहाँ पे आप देख सकते हैं लगा हुआ है, यानी ये अभी जला नहीं है। अगर ये जल जाएगा, सपोज मान लीजिए कि ये पूरा जल गया है, तो समझ लीजिए, आप समझ लीजिए कि आपका जो भी फोल्ड है ये यहाँ से ही सोल्ड आउट हो जाएगा। अगर समझ लीजिए कि यहाँ पे जली नहीं है, fuse वायर जला नहीं है, तो फिर आपको नेक्स्ट स्टेप में जाना पड़ेगा, ठीक है। अगर ये fuse वायर जल गया है तो आपको सिंपली इसको ये इसको पीवीसी कॉपर फ्लेक्सिबल वायर बोल इसके जो भी दो तीन ऐसे कंडक्टर निकाल के तार छोटे से ये निकाल के यहाँ पे आप उसको बांध सकते हैं, ठीक है। इसको जॉइंट कर दीजिए, बांध दीजिए, तो आप बांध के इसको डाल देंगे तो आपके घर में LIGHT चली आए आ जाएगी, ठीक है। फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है, कई के घर में ये एमसीबी लगी है, ठीक है। तो आपको सिंपली एमसीबी लगी होगी तो आपको ये आपकी ऐसे अगर मान लीजिए कि ऑफ कंडीशन में होगी तो आपको सिंपली सिंपली इसको ऑन कर देंगे तो आपके घर में LIGHT आ जाएगी। अगर मान लीजिए कि ऑन कंडीशन में है तो आपको जो दूसरा स्टेप है वो तो आपको दूसरा स्टेप फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। फ्रेंड्स, फिर हमें नेक्स्ट स्टेप में जाना पड़ेगा। नेक्स्ट स्टेप में हम देखेंगे कि आपके घर के जो एनर्जी मीटर है, इसको सिंगल फेज एनर्जी मीटर बोलते हैं, उसके उसके पहले ये ऐसा पोर्सिलिन का किटकेट fuse लगा होगा। मोस्टली कई लोग एमसीबी यूज़ करते हैं, मोस्टली जो electricity board है वो लोग ये पोर्सिलिन का किटकेट fuse यूज़ करते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे आपको पहले क्या करना है, ये करते समय थोड़ा सावधानी रखिए। पहले आपको टेस्टर की हेल्प से इसका फेस चेक करना है। पहले आप यहाँ से चेक कर लीजिए, अगर से आप यहाँ पे नहीं मिला फिर यहाँ पे चेक कर लीजिए। यहाँ से आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको सपोज फेस मिल गया तो समझ लीजिए फॉल्ट जो भी है यहाँ पे है, तो इसको निकाल के आपको देखना पड़ेगा इसका fuse वायर जल तो नहीं गया, ठीक है। मैं आपको बता दूँगा, इसको करते समय निकाल के थोड़ा ध्यान रखिए। इसका तो मैंने ऑलरेडी fuse वायर बांध के रखा है, मगर ये अगर ये जल गया तो इसको ऐसे ही जो मैंने बताया आपको ये फ्लेक्सिबल ऐसे कंडक्टर लेके यहाँ के उसका fuse वायर बांध दीजिए और इसको फिर लगा दीजिए तो आपके घर में LIGHT आ जाएगी। अगर मान लीजिए कि यहाँ से भी आपका fuse वायर नहीं जला है तो फिर जो भी फॉल्ट होगा वो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के वहाँ से हुआ यानी फिर आपको कस्टमर केयर में फ़ोन करके कंप्लेंट रजिस्टर करनी पड़ेगी।
फ्रेंड्स, एनर्जी मीटर के पहले जो भी फॉल्ट होता है वो हम FIND OUT कर सकते हैं, मगर एनर्जी मीटर के बाद जो भी लाइन जाती है उसमें कुछ भी फॉल्ट होता है तो इसके लिए फिर हमको इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के कस्टमर केयर में फ़ोन करके कंप्लेंट रजिस्टर करनी पड़ेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैंने आपको मेन चीज़ यही बताई कि अगर कुछ भी फॉल्ट होता है, अपने घर में LIGHT चली जाती है तो हम fuse को चेक कर लीजिए आप, उसके fuse fuse वायर जल गया हो तो उसको सिंपली बांध के आप उसके घर में आपकी LIGHT आ जाएगी। ठीक है, और एमसीबी होगी तो एमसीबी ऑन ऑफ ऑफ हो गई या ऑफ कंडीशन में तो उसको ऑन कर दीजिए तो भी आपके घर में LIGHT चली आएगी, आपके घर में LIGHT आ जाएगी। इसके लिए आपको इलेक्ट्रिशियन को बुलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप खुद ही उसको FIND OUT कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मेरी ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी है तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए, मेरे चैनल को SBCRIBE कीजिए। आज के लिए इतने ही। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।